हे गाईज वाकम बाक टू Mr. Vyas और आज एक सेक्लिए मैं बात करने वाले हैं Linux Best Share Hosting Service के बारे में जी हाँ गाईज Linux Based Share Hosting Service के बारे में आप में सब बहुत साफ लोगों ने मुझे लॉंग टाम से कमेंड किया कि विंडो बेस शेर होस्टिंग और Linux Based Share Hosting में हमें कौन सा buy करना चाहिए तो best account कौन सा है या फिर कौन से ऐसे best company जहां से आफ affordable price के अंदर एक अच्छा खासा Linux based hosting बाई कर सकते हैं Linux based hosting के अंदर क्या issues होते हैं और जो मैं आज आज आपके सामने एक review करने वाला हूँ एक hosting company के बारे में definitely वहां से अपन देखेंगे कि उन्हों ने वह जो problem को किस तरीके सा address करके आपके सामने simplify कर दिया है Linux based hosting के बारे में जिहां guys without wasting time अगर आप हमारे चनल पर नहीं है तो चनल को subscribe कर देजिए वीडियो को like कर देजिए और comment करके अपना opinion बताना मत बुलिएगा कोई भी pending queries हो comment करके बताएगा वह चलते है without wasting time on screen so anyways guys जो आज हम जिस hosting के बारे में review करने वाले है वो बहुत ही popular है इंडिया के अंदर बहुत साथ लोगों इसको लेकर के even जो Sunday का हमारा जो live chat था वहाँ पे भी लोगों ने मुझे उस hosting के बारे में पूछा तो guys आज हम बात करने वाले है reseller club के बारे में so आप सभी जानते है इस mostly hosting के बारे में यह hosting इंडिया के अंदर well known है आप देख सकते हैं यह reseller club.com इंडिया के अंदर यह well known hosting है बहुत सा लोग इसको बाय करते हैं और बहुत सा लोग के अपने वीडियो पर देखाऊंगे तो चलिए आज हम देखते कि क्या इसकी खासियत है क्या इसकी खुबी है और मैंने इसका भी एक टेस्ट अकाउंट लिया है ताकि मैं आपको दिखा सको कि क्या किस सरी कैसी hosting अपने को services provide करता है तो अब देख सकते हैं यह इसकी home website है लेकिन guys यह जो hosting service है इसके अंदर दो चीज़े हैं अगर आपको country specific login करना है या global login करना तो आप देख सकते हैं यहाँ पर topic global दिख रहा है तो कभी यह top पर दिखता है तो किसी के यहाँ पर आपको यहाँ पर bottom में दिखेगा आपको दि site पर चले जाते हैं ओकी guys अभी हम बात करेंगे review करने वाले हैं वह hosting के अंदर आप देख सकते हैं हम बात करेंगे share hosting के बरा में क्योंकि यही मैं beginner को recommend करता हूं लेकिन आज तक हमने सिब discuss किया है वो है windows based share hosting बट आज हम बात करेंगे linux share hosting और जैसे ही आप linux share hosting पर click करते है इंपोरेंट होती है अगर आप रियली में website स्टार्ट करना चाहते हैं चले सबसे पहले में आपको बता देता हूं windows बेस शेयर hosting और linux-based share hosting में डिफरेंस क्या होता है जैसे आपको पता है linux अपना इक operating system है Windows अपना इक operating system है जब विंडो नहीं आया था तो पहले linux-based operating system हम लोग use करते थे linux और unix आपना नाम सुना होगा इसका advantage यह है यह command prompt पर चलता है जहां पर आपको command window पर जाकर कर टाइप करते और इस तरह के से काम करता है लेकिन यह बहुत ही highly secure है जी गाइस अगर आपको पता है 2016 के अंदिर जो bitlocker के नाम से एक बहुत है cyber attack हुआ था उस नहीं मिला था तो यह advantage हो जाता है linux based trade hosting का आपकी security बहुत ही high level तक कर देती है और अगर आपको पता है wordpress एक ऐसा platform है जहां पर जो भी sites होती है वो आपके through hosted होती है मतलब you are the responsible for security right अगर आप blogger में बनाते है तो blogger का तो already google आपकी security देखता है लेकिन wordpress के अंदर you are responsible for securing your website right तो उसके अंदर hosting सबसे important होता है तो यहां chances of hacking जो होता है windows के अंदर ज्यादा होता है as compared to linux तो security feature आपका यह है दूसरी चीज में अगर बात करो जो मुझे difference समझ में आता है वो यह है कि window based share hosting में आपको mostly downtime देखने को मिलता है क्यो downtime को मिलता है तो कि जब देखने को मिलता है क्योंकि इनके जो auto features होते है within the servers के अंदर वो auto restart होते रहते हैं जिससे ज्यादा कुछ impact देखने को ही नहीं मिलता है तो यह दू major changes होते है Linux और Windows based share hosting लेकि मैंने आपको बताया कि Linux based share hosting के अंदर आपको क्या problem हो जाती है आपको command promise से deal करना परता है और non technical person से काम नहीं कर सकता ह लेकिन इस चीज़ का solution हमें reseller club जैसे companies जो भी आजकर Linux based share hosting sell करती है वो provide करती है इसलिए मैं आपके सामने इसके बार में भी बताऊंगा कि कैसे वो problem solve की है क्योंकि यह लोग हमें provide कर रहे है वही standard c-panel और कैसा c-panel दिखता है वो भी मैं आपको बताऊंगा जैसा कि हमारे पास windows based share hosting चाहे bluehost a2o या host cater हो इन सब के थ्रू दिखता है एक छोड़ा सा intro दे दू reseller club जो company है basically यह company own की गई है EIG group के द्वारा अगर आप जानते है EIG group की कौन-कौन से company है तो bluehost पी उसी का part है host cater भी उसी का part है और बहुत सारी 74 companies आप जो देख सकता है IP जो one of the well-known hosting है यह अगर इसी का part है अगर इसे के list को थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आप देख सकते है reseller club.com जिसको EIG नेक्वाइर किया था January 2014 यह रिलायबल और trusted hosting service है जो इसके प्लान के बारे में बात करते है यह हो गया hosting आप ने देखा इसका Linux shared hosting इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे त इसके three plans software करते है थोड़ा सा overview लेते हैं इसका पहला plan है जो है personal plan है इस plan के अदर आप देख सकते है basically यहां पर सिर्फ आपका single domain host हो सकता है मतलब कि अगर आप सिर्फ एक site को host करना चाहते है Linux based type की share hosting के अंदर तो आप जा सकते है personal plan के साथ में और इनके सारे plan के अदर एक च जो S होता है मतलब secure होता है तो Google कहीने की उसको ranking advantage देता है और सबसे best part reseller club आप कोई साभी plan इनका buy करो they will provide you free SSL certificate जब तक कि आपका account इनके साथ active है yes guys one time आपको कोई भी hosting buy करना आपका SSL जितनी site ही allow करते है उतनी site पे free of cost में मिलेगा आपको कुछ पी additional pay करने की जरूरत नही है दूसरी चीज personal plan के अंदर आपको single domain है और unlimited storage मिलता है unlimited इतना मत समझ लीजे कि आपका traffic millions में handle कर लेगा आप समझ सकते है share hosting की capacity कितनी होती है तो वो depend करता है आपकी site आप कैसे optimize करते है right sub hosting plan का यही problem है right तो उसी case के अंदर आप जितना site को अच्छे से optimize करेंगे उतना आप है कोई भी hosting purchase किये तो उसका जो account login करने के बाद में आपको wordpress पे जाना होता तो उससे पहले अगर आपको hosting के backend में कुछ change करना है तो कोई तो technical screen होने चाहिए यहाँ पे आपको अच्छा कासा interface मिले सीधा one click में काम हो जाए कैसा होता है मैं आपको बताऊंगा तो यह free say panel यह आपको देते हैं जो one of the best thing है और दूसरा चीज one click installation है okay simply click करो आपका install ही जाता है साथे साथ एक general कुछ feature अपन डिसकस कर लेते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका मैंने chat support भी थोड़ा review किया I just type there मैंने simply online chat support पे इनको ping किया और मुझे within a one minute response में का है so as compared to A2 hosting जहाँ आ परना पड़ता है यहाँ पे मेरा काम एक से दो मिल्ट में हो रहा है which is again a good thing okay इसके पद आप देख सकते हैं इनके पास inbuilt आप देख सकते हैं यह cloud cloud flare है तो कहीने के आपकी site पे spamming होने से लोग बचा के रखेंगे दूसरी चीज आप देख सकते है free का c panel मिल रहा है website की जो hosting speed है वो कहीने कई हाई मिलेगी क्योंकि lightning fast web speed यूज़ कर रहा है which is again a good thing लेकिन एक सबसे interesting चीट मुझे यहाँ पर जो लगी गाई वो है free website migration जी गाई अगर मैं compare करू free website migration को bluehost के hosting के साथ में तो bluehost आपको free site migration नहीं देता है मतलब क्या अगर मान लेजे कि आपके existing site host creator पे अग नहीं डालेंगे आपको pay करना पड़ेगा लेकिन यह की site पर displayed है कि हम लोग free website migration देते हैं तो कहीने कि आपका 25-30 डॉलर एक site migration पर बच जाता है because they are providing free site migration जो बहुत ही कम companies देती है जैसे कि मैंने compare किया bluehost आपको 25 डॉलर एक site की migration का charge करता है तो that is again an advantage okay guys तो इस case केंदे personal plan, business plan और pro plan और मैंने आपको बहुत सब्सक्राइब को बता के रहा है bloggy के कैसी industry है जहां पर आप जब beginning करते हैं तो हमेशा आपका target लो रहता है कि मैं एक site से start करूंगा लेकिन जैसे आप 2-3 मीनों बाद सीख जाते है तो automatically आपका mindset बनता है कि चले आप दूसरी side सा look करता है और उस time पर आपको यह decision मैंने बोला कि hosting और domain एक ऐसा decision है जो आपको बहुत selective लेने है तो इसलिए आपको हमेशा आपके पास flexibility होनी चाहिए इसलिए मैं prefer करता आप जाओ इसके business plan के साथ में जहां पर same चीज़ आपको मिलती है ओके individual site के लिए लेकिन आ इनके plan के according जितना minimum plan लेंगे आपको उतना ज्यादा पे करना पड़ेगा तो यहां से देखिए जैसे ही हम लोग basically recommend करते है at least one year का plan लीजे तो आपको 280 रूपीज अगर दो साल का लेते तो 260 रूपीज पर मन के इसाप से Linux based hosting का मिलता है तो चलिए हम बात करते है at least one year के domain नहीं है completely आप blank हो यहां पर domain की जरूरत पड़ती है तब ही आप इसको sign up कर पाते है अगर domain नया बाय करना है तो आप simply आप टाइप कर देजे माल लेजिए कि किरतिश्वयास.in right फिर मैं check availability करूंगा तो automatically यह जो domain है आपके hosting के charges के साथ add हो जाएगा उसका charge आपको pay करना पड़े जैसे कि one year के लिए आपको 490 लेकिन मैं चाहता हूँ कि नहीं मेरे पास already domain है और मेरे पास actually है तो मैं क्या करूंगा I already have a domain पे क्लिक करूंगा और मेरे पास जो domain है वो मैं type कर दूँगा और माल लेजिए कि मेरा कोई भी domain मैं वही type कर देता हूँ bloggingos.com माल या future में change कर सकते हैं यह सिफ आपको login purpose से होता है बात में चाकर क्या आप इसको change कर सकते हैं यहाँ पर देख सकता है जितना आप month और year चूज करेंगे उसके हिसाब सापको pay करना पड़ेगा मैंने one year चूज किया है जिसका overall costing है 3300 हो सके हैं तो यहाँ पर आपको समझ में आ चलिए मैंने यह पूरा detail डाल दिया ओकि और मैं अफटावर्स से इसको यहाँ पर detail डाल देता हूं ताकि आपको इससे यहाँ पर हमने password दे दिया है entry दे दिया है और साथ इसाथ postal code और सारी चीज़ा update कर दिया है अभी simply आपको conditions पर click करना है और create account पर click करना है जैसे ही ID के अंदर वहाँ पर आपको एक email आ जाता है और यह email को जैसे ही मैं click करूंगा तो यहाँ से आपका account approved हो जाएगा लेकिन अभी तक हमने payment नहीं किया है गाई तो आप देख सकते हैं अभी भी हम सेम स्क्रीन पर हैं मैं वापस जाओंगा वहाँ पर ओके और देख सकते हैं इनके payment method है आप net banking के थो पे कर सकते हैं पे यू के थो पे कर सकते हैं credit card के थो पी कर सकते हैं UPI हो रूपे card हो debit card हो मतलब जितने भी इंडिया में visible options है PayPal सारी चीज़े आप यहाँ के थो payment कर सकते हैं और जैसे ही आप पे करते हैं automatically आपको email triggered होता है कि आपका account successfully activate हो चुका है जैसे ही आपको email आता है guys आप simply उस पे click कीजिए automatically आप login window पे आएंगे login window पे आपको username और password एंटर करना है जो कि आपने account create करते है time use किया था simply जैसे ही आप इसके entry करते है guys तो automatically आप इस तरीके के account में login हो जाते हैं तो चलिए मैं इसको login कर देता हो एक बाद जो मेरे पास account ह इसके help से तो आपको दिखेगा तो जैसे ही हमने इसको login किया तो हम automatically इसके Linux multi domain Linux based के अंदर backend में आग और यहाँ पे देख सकते है guys यह लोग हमें free में offer करता है cPanel जैसे ही मैं cPanel पे click करता हूँ automatically आपन cPanel के window पे आ जाता है यह same दिखता है जैसा Bluehost होता है host cater होता है त so let's refresh it और see कि यहाँ पे क्या क्या ओके हमने शायद log out कर लिया सो गाइस simply आपको यहाँ पे आना है और इसको type करना है 12345 जो भी है password और simply इसको login करना है जैसे आप login करते है automatically यहाँ पर जो multi domain मैंने buy किया वो display होगा इसको जैसे आप click करते है automatically आप इस window पे आ जाता है और यहाँ पे दिख सकते है guys go to cPanel that means कि cPanel यह लोग हमें free of cost में offer करते हैं आपको अलग से कुछ करना की जरूत नहीं है simply go to cPanel पे click करना है automatically आप cPanel की window के चले जाते हैं थोड़ा सा overview दूँगा cPanel कैसा दिखता है ताकि आपके सारे doubts clear हो जाए okay guys stop देख सकते हैं यह वही standard cPanel है जो हमें हर जगह मिलता है तो आपको technically कोई भी चलेंज नहीं आएगा scroll down किजा आपको समझ में नहीं है इनके support स्टाप साब connect कर सकते हैं वह आपके लिए कर देंगे और जैसे यह WordPress install होता है हम simply इसको open करके check करेंगे कि कैसा देखता है और इसका जो window और इसका जो look होता है देख सकते हैं आप already मेरा install हो चुका है यहाँ पर all installations आते हैं यहाँ पर आप जाएए और यहाँ पर admin का option इसको जैसे ही मैं click करता हूँ और automatically guys यह जो site है मुझे route करेगी WordPress के backend की तरफ जो कि अपना WP admin का window है So guys इस तरह के साब को देख रहा है so यह process है पूरा reseller club का और I am very happy basically यह लोग जो हमें Linux-based share hosting और इसके अंदर C panel provide कर रहा है That is amazing, इनका जहां तक मैंने देखा support अच्छा लगा, free site migration लगा, it is a part of a EIG group लगा, security का आपको issue नहीं होगा और साथी साथ shared के अंदर आपके पास windows और दूसरे भी options है So I hope guys आपको यह video पसंद आया होगा, अगर आया है आपके comment करके बताइए, अगर आप यह hosting buy करना चाहते है तो इसके दो links होंगे एक India specific link जो मैं description में देदूँगा, एक global link जो भी मैं description में देदूँगा आप किसी के भी through जा करके buy कर सकते है, multi currency आपको options वहाँ पर देखेंगे आपको यह video पसंद आया होगा, पसंद आया है तो comment करके बताए, like करके बताए, आपकी कोई भी pending queries हो, बताते नहींगा क्योंकि ऐसा ही मैं करता रहूँगा different parts के reviews based on your comment और कुछ लोगों ने मुझे cloud hosting के बारे में भी बोला था, so definitely इसको भी आपन carry forward करेंगे coming videos केंदर, लेकिन आज के लिए फिर मिलेंगे एगले वीडियो केंदर, तब तक के लिए, जय हिन, जय भारत